हम रोज बोलते हैं, रोज BJP को गाली देते हैं, BJP के हर क्रियाकलाप को बोलते हैं, खुलेआम बोलता हूं मैं। मैं लालू यादव, हम तो पहले ही भी बोल चुका कि लालू यादव के स्कूल से निकले हैं, जो उतना लालच में नहीं बदला, अभी किस लालच में बदलेंगे आप बता दीजिए, क्या मिल जाएगा हमको BJP में जाने से?
जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं?
हम तो खुलेआम बोल रहे हैं, कभी नहीं जा सकते हैं, मेरे खून में नहीं लिखा है। और जब 2002 में बाबूलाल जी की सरकार जाने लगा था तो आप लोगों को भी पता है कि कितना ऑफर आया था, कौन-कौन मंत्रालय ऑफर आया था। जब वैसे चीज़ों को लात मार सकते हैं, जब हमारे गुरुजी मुख्यमंत्री बने थे तो अर्जुन मुंडा जी का भी और इंदर सिंह रामधारी जी का हेलीकॉप्टर रोक करके हम लोगों ने विधायक को उतारे थे, गोली खाने के लिए तैयार थे। तो हम परिचय देने के लिए किसी का मोहताज नहीं हूँ। कोई सीएम ने हमको भी टेस्ट किया है, अगले को भी टेस्ट कर रहा है, और देखिएगा अगले कितना दिन टिकेंगे। और हम लोग तो टेस्टेड माल हैं, गुरुजी ने टेस्ट किया, अब हेमंत जी ने टेस्ट कर रहा है वाला। तो आप जानते हैं हम तो विधानसभा में सीना तान करके बोल करके ब्लैकमेलिंग नहीं करते हैं, हम ब्लैकमेलर नहीं हैं। लेकिन जो इस बातों को प्रचार करता है वो एकदम सार्वजनिक है, वो कितने बड़ा ब्लैकर, ब्लैक, ब्लैक, ब्लैकर है।
झारखंड में हेमंत सोरेन सरकार में सहयोगी पार्टी राजद इन दिनों अपने ही सरकार के मुखिया के कार्यकलापों से नाराज है और इसको लेकर के राजद के बड़े नेता जो है अब खुलकर सामने बोलने लगे हैं। इस वक्त हमारे साथ झारखंड राजद के प्रधान महासचिव हैं, गोड्डा से पूर्व विधायक रहे हैं संजय प्रसाद यादव। आप ये जो अपने ही सरकार के खिलाफ इन दिनों आप लोग जो बोल रहे हैं, सिर्फ आप नहीं बल्कि आपके जो प्रदेश अध्यक्ष हैं संजय सिंह यादव हुसैनाबाद वाले, या फिर सुरेश पासवान जो पूर्व मंत्री भी रहे हैं, पार्टी के कार्यकर्ता भी अब मुखर हो रहे हैं हेमंत सोरेन सरकार के खिलाफ। क्या वजह है, नाराजगी क्यों है?
देखिए, हम बता दें आपको कि चूंकि ये चुनाव के पहले गठबंधन हुई थी और हमारे नेता आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी और तेजस्वी जी ने सरकार को जबरदस्त सहयोग करने का काम किया। आपको पता होगा कि हमारे यहाँ नहीं जा पाया, जिसके चलते 2000 वोट से हम हार गए, ढाई हज़ार वोट से। लेकिन जहाँ जहाँ भी यूपीए गठबंधन का कैंडिडेट था, वहाँ वहाँ हमारे नेता तेजस्वी यादव जी ने जा जा के प्रचार करके, हाथ जोड़ करके, वोट मांग करके और इस गठबंधन सरकार को बनाने का काम किया। और नाराजगी की सवाल नहीं है, अधिकार हक तो मांगेगा ही। जब हम आपका अलायंस पार्टनर हैं तो निश्चित रूप से हमको भी भागीदारी हर जगह मिले, कमबेश जो भी हो। आप राज के मुखिया हैं, सब लोगों ने मिलके बनाए हैं। हमारा कार्यकर्ता ने भी उतना ही खून पसीना बहाया है जितना आपके कार्यकर्ता ने बहाया है। तो चूंकि आप जब उस पद पे हैं तो आपकी नज़रिया बराबर होना चाहिए। कमोबेश तो अधिकार में होता है, जो उसकी जितनी भागीदारी है उसको मिलता है। लेकिन जिस तरह से विश्वसूत्री का गठन हुआ और जितना भी कमेटी बना, उस कमेटी में राष्ट्रीय जनता दल को नहीं पूछना, संगठन के लोगों को नहीं पूछना, आप हमारे सपोर्टर जो कांग्रेस है उसके प्रदेश अध्यक्ष को बुला रहे हैं, कोई भी सामूहिक बयान दे रहे हैं, कोई भी जितना भी सरकार का काम हुआ उसको आप जो है सामूहिक जो है लेकर के चल रहे हैं और हमारे संगठन को आपने मदद नहीं कर रहे हैं या उनको बुला के कभी पूछते भी नहीं है कि आखिर क्या होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। तो हम आज कार्यकर्ता के बीच किस मुंह से जाएंगे? फिर हमको चुनाव में जाना है, फिर गठबंधन होगी और उस समय हम जब बोलेंगे तो कार्यकर्ता गाली से प्रयोग करेगा, हम ही लोग को मुंह तोड़ जवाब देगा। तो निश्चित रूप से हम अपने मुखिया से, चूंकि मुखिया से मिल नहीं पाते हैं, समय मांगते हैं मिलने का, मिलने का समय नहीं मिल पाता है, तो निश्चित रूप से कोई तो कोई मैं चाहे रास्ता निकलना चाहिए मिलने का। तो हम आपके माध्यम से जो नाराज़गी है कार्यकर्ता के बीच, निश्चित रूप से हम मुखिया हैं यूपीए का, तो उनको बताने का काम हम करेंगे।
क्यों आप लोगों को इग्नोर किया जा रहा है? कांग्रेस पार्टी है, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष को बुलाया ही जाता है, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष को इस बार बाकायदा राज्य मंत्री का भी दर्जा मिला राजेश ठाकुर जी को। ये जो कोऑर्डिनेशन कमेटी बनी, कोऑर्डिनेशन कमेटी में भी राजद को जगह नहीं मिला, जबकि आप लोग अलायंस में पार्टनर हैं और वो भी प्रीपोल अलायंस पार्टनर हैं। ऐसा नहीं है कि मतदान होने के बाद, रिजल्ट आने के बाद। तो ये सब जो चीज़ें हो रही है, ये जो उपेक्षित महसूस आप कर रहे हैं, क्या आप लोग दबाव नहीं बना पा रहे हैं या फिर आप इकलौते मात्र एक विधायक हैं जो मंत्री हैं, संख्या कम है, इस वजह से आपको इग्नोर किया जा रहा है?
देखिए, दबाव बनाने की जहाँ तक सवाल है, हम जब मुखिया बनाए थे तो ये सोच के थोड़ी बनाए थे कि कल हमको दबाव देना पड़ेगा। हम तो ये सोच करके मुखिया बनाए राज का कि जो हमारा अधिकार होता है, जो मेरा सम्मान होता है, वो मुखिया का नज़रिया एक समान होना चाहिए। आप देखे होंगे हमारे आदरणीय नेता लालू प्रसाद यादव जी, तेजस्वी जी ने जो हमारा सिटिंग सीट था, सेकेंड थे, जो BJP हमारा जो है कंटेस्ट में था, वो सीट भी गठबंधन मजबूत करने के लिए हम लोगों ने देने का काम किए। लेकिन आज अगर मुखिया को, हमको तो लगता है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई इनको दिग्भ्रमित कर रहा है या जो भी हो, हम नहीं कर सकते हैं। लेकिन हमारे माननीय मंत्री हैं तो वो तो आपके कैबिनेट में रहते हैं, सिंगल विधायक हैं तो भी आपके साथ हैं। आज जहां भी राष्ट्रीय जनता दल को आपने अलायंस में, यूपीए में कोई भी चीज़ बोलते हैं तो सबसे ज़्यादा भागीदारी के साथ राष्ट्रीय जनता दल आपको मदद करने के लिए तैयार रहता है। तो वैसे परिस्थिति में आपको देखना है और आप हमारे संगठन के प्रदेश अध्यक्ष से नहीं मिलिएगा, पदाधिकारी से नहीं मिलिएगा, तो हम कैसे अपनी बातों को रखेंगे, किसके माध्यम से रखेंगे? हम लोगों ने कई बार समय लेने का कोशिश की कि नहीं हम लोग को समय दीजिए, कुछ बातें करना है, तो पता नहीं समय ही नहीं मिल पा रहा है, नहीं निकल पा रहा है।
अच्छा, एक चीज़ ये बताइए कि आप लोग जब कल यानी कि ये जो सोमवार को जो एक कार्यक्रम हुआ पार्टी दफ्तर में आपका, वहाँ पे आप लोगों ने कहा कि अब हेमंत सोरेन और उनकी पार्टी को ये लग रहा है कि वो अकेले सरकार चला रहे हैं। तो JMM इतना कॉन्फिडेंट है या फिर आप लोग कमज़ोर हो गए हैं? क्या ग्राउंड पे आरजेडी नहीं है इसलिए ऐसा ये लोग कर रहे हैं आप लोगों के साथ?
देखिए, आपको बता दें हम हम ग्राउंड पे कितना मजबूत हैं ये आप लोगों को भी पता है, और आज हेमंत जी को भी ये पता है कि आरजेडी का जो सिपाही है वो वफादार है, ईमानदार है, वो बदलता नहीं है। इसका जीता जागता उदाहरण है मधुपुर में। लेकिन कुछ जो बिचौलिया लोग हैं जो कई दल बदल करके जो है इसमें घुस घुसा है, और हम तो समझते हैं कि वैसे लोगों ने ही गलत ट्रैक पे इनको चढ़ा रहा है। जो हम लोगों ने सोचे हैं, आज भी जो हमारा सोच है कि हमारा 20 साल तक चेयर जो है टसमस ना हो, चूँकि हम लोग गरीब की राजनीति करते हैं, पिछड़ों की राजनीति करते हैं, दलित की राजनीति करते हैं, अल्पसंख्यक आदिवासी की राजनीति करते हैं, तो हमारा सोच हर हमेशा जो है मुस्तैदी से यूपीए की तरफ है। लेकिन अगर यूपीए अगर मान लिया धक्का मार के भगा दे, तरजीह ना दे, तो फिर हम तो अपने संगठन को तो मजबूत करेंगे ना, संगठन को तो ऊर्जा देंगे ना। हम तो सत्रह साल BJP से लड़ते रहे, कितना खरीदने का कोशिश की, कितना पद का लालच देने का काम किया, लेकिन तो भी राष्ट्रीय जनता दल का एक भी सिपाही बिका नहीं। और राष्ट्रीय जनता दल मुस्तैदी से अपने विचारधारा को मजबूत करते रहा और अपने नेता लालू प्रसाद यादव जी, तेजस्वी जी पे आस्था और विश्वास के साथ कल भी काम कर रहा था, आज भी कर रहा है और आने वाला समय में भी करेगा।
अच्छा, एक चीज़ ये है, आप जब बोलते हैं यूपीए के खिलाफ, भले ही आप अपना अधिकार की बात कर रहे होते हैं उस वक्त, जैसा कि आपका दावा है, लेकिन झारखंड की राजनीति में चर्चा होती है कि sanjay yadav जो हैं गोड्डा वाले, वो दरअसल BJP के संपर्क में हैं और ये पूरा जो पीच तैयार कर रहे हैं और ये जो सरकार के खिलाफ बोल रहे हैं वो BJP के लिए एक तरीके से अपना प्रैक्टिस कर रहे हैं।
देखिए, हम आपको बता दें, गुरुजी ने बहुत अच्छे तरीके से हमको जानते हैं और हम लोग विश्वासी लोग हैं, दगेबाज लोग नहीं हैं। लेकिन कुछ दगेबाज लोग हम लोगों को यूपीए में घुस गया है और वो लोग एक साजिश के तहत प्लानिंग करके हमारे मुखिया को कन्विंस करता है कि वो BJP में चले जाएगा। और मुखिया भी जानते हैं कि हम लोग सब चीज़ कर सकते हैं, लड़ाई झगड़ा जितना भी जो होगा यूपीए में रह के ही करेंगे। अपने नेता से भी लड़ते हैं, आपको पता है कि हम आदरणीय नेता लालू प्रसाद यादव जी को भी सही जो बात आता मुखर होकर के बोलते हैं और लड़ते हैं। हम अपने नेता तेजस्वी जी से भी मुखर होकर लड़ते हैं। लड़ते हम अपने लिए नहीं हैं, हम लड़ते अपने दल को मजबूत करने के लिए, हमारा कार्यकर्ता जिंदा कैसे रहे, हमारा वोटर जिंदा कैसे रहे, और जो परिस्थिति राज्य की है, जो स्थिति है, उसके लिए हम अपने नेता से भी लड़ करके अपने कार्यकर्ता और वोटरों को अधिकार दिलाते हैं और मुखर होकर बोलते हैं। तो मुखर होकर बोलने वाला तो आप जानते हैं, हम तो विधानसभा में सीना तान करके बोल करके ब्लैकमेलिंग नहीं करते हैं, हम ब्लैकमेलर नहीं हैं। लेकिन जो इस बातों को प्रचार करता है वो एकदम सार्वजनिक है कि वो कितने बड़ा ब्लैकर, ब्लैक, ब्लैक, ब्लैकर है।
तो आप समझ सकते हैं, और हमारे मुखिया भी जानते हैं, ऐसा नहीं मुखिया नहीं जानते हैं, यूपीए के मुखिया भी जानते हैं कि वो ब्लैकमेलर कौन है, वो ब्लैकमेलर किसको किसको ब्लैकमेलिंग करते हैं, सब पता है, इसलिए कि इसको बताने की जरूरत नहीं है। अब है क्या कि हम तो ठान दिए हैं कि पोड़ैया हाट से लड़ना है, हम ये भी कहें कि यूपीए से लड़ना है, हम गोड्डा भी लड़ेंगे, पोड़ैया भी लड़ेंगे, हमारे पास लड़ने वाले का कमी थोड़े है।
एक बात बताइए, आप जब ये बोल रहे हैं कि आप यूपीए के हितैषी हैं, तो पोड़ैया हाट की जो सीट है जहां से प्रदीप यादव जीत करके आते हैं, कांग्रेस के विधायक हैं, जेवीएम के टिकट पर पिछले बार लड़े थे और जीते भी थे, तो आप प्रदीप यादव के खिलाफ लड़िएगा, अब फिर बोलिएगा कि भाई हम तो यूपीए को मजबूत कर रहे हैं, तो एक सीट को तो और आप सीधे चुनौती दे रहे हैं डैमेज करने का।
देखिए, हम आपको बता दें, सबसे पहले तो वो यूपीए का पार्ट था नहीं, वो जेवीएम से चुनाव जीता और यूपीए में घुस गया है। और हम तो कहते हैं जब से घुसा है वो यूपीए को भी ढन बना रहा है। और वो सीट अगर किसी का हक बनता है तो वो जेएमएम का बनता है। चूंकि महागामा कांग्रेस है और बीच में हम हैं और यहाँ जेएमएम है, और जेएमएम हर हमेशा सेकंड करते आया है और जेएमएम का सीट है, तो हम लोग जब कई सीट छोड़े हैं कांग्रेस को और जेएमएम को, तो क्या हमारा हक नहीं बनता है कि हमको भी पोड़ैया हाट एक सीट छोड़े? तो हम अपने अधिकार के लिए मेहनत कर रहे हैं, कल क्या होगा कौन जानता है, लेकिन इतना जरूर है हम लोग लालू यादव के चेला हैं और जिस स्कूल से पढ़ाई करके हम निकले हैं, आप मेरा इतिहास जान लीजिए, हम जिला के महासचिव जब ज्वाइंट बिहार था वहाँ से लेकर के, और जब 2002 में बाबूलाल जी की सरकार जाने लगा था तो आप लोगों को भी पता है कि कितना ऑफर आया था, कौन-कौन मंत्रालय ऑफर आया था। जब वैसे चीज़ों को लात मार सकते हैं, जब हमारे गुरुजी मुख्यमंत्री बने थे तो अर्जुन मुंडा जी का भी और इंदर सिंह रामधारी जी का हेलीकॉप्टर रोक करके हम लोगों ने विधायक को उतारे थे, गोली खाने के लिए तैयार थे। तो हम परिचय देने के लिए किसी का मोहताज नहीं हूँ, कोई हमारे विषय में नहीं बोल सकता है और हमारे चीज़ों को हर लोग जानता है।
अच्छा ठीक है, आप आप जो दावा कर रहे हैं कि भाई हम BJP में नहीं जाएंगे, आप मतलब खुल के बोल सकते हैं कैमरा पे कि हम जीवन में नहीं जाएंगे BJP में, या फिर इस चुनाव में तो बिल्कुल
क्यों नहीं बोल सकते हैं? क्यों नहीं बोल सकते हैं? हम रोज बोलते हैं, रोज BJP को गाली देते हैं, BJP के हर क्रियाकलाप को बोलते हैं, खुलेआम बोलता हूं मैं। मैं लालू यादव, हम तो पहले ही भी बोल चुका कि लालू यादव के स्कूल से निकले हैं, जो उतना लालच में नहीं बदला, अभी किस लालच में बदलेंगे आप बता दीजिए, क्या मिल जाएगा हमको BJP में करने से?
जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं?
हम तो खुलेआम बोल रहे हैं, कभी नहीं जा सकते हैं, मेरे खून में नहीं लिखा है, मेरे खून में नहीं लिखा है।
सब सब ये चर्चा करता है कि अन्नपूर्णा देवी के काफ़ी करीब रहे हैं ये, और अन्नपूर्णा देवी आज के डेट में जो है झारखंड में यादवों को अपने हिसाब से जो है एकजुट कर रही हैं और वो चाह रही हैं कि BJP में यादव लोगों का जो है समर्थन जाए, यादवों का जो नेता हैं वो लोग BJP में आ जाएं। तो ये जो चर्चा हो रही है इसमें कितनी सच्चाई?
देखिए, हम ये आपको बता दें, अन्नपूर्णा देवी मेरे दल के लीडर थे और लालू प्रसाद यादव जी ने ही मानते थे, तो हमारे नेता ने ही जब पद, मंत्री और अध्यक्ष बनाए तो हम उससे अलग नहीं रह सकते हैं ना। वो दल के मेरे नेत्री थी, लेकिन जब वो दल छोड़ के चली गई तब आप बता सकते हैं हमारा कोई संबंध है?
मतलब निजी संबंध के अलावा पॉलिटिकल संबंध नहीं है।
नहीं नहीं, निजी तो देखिए जात बा है। आज कैसे आज मोदी जी ने भी हालचाल पूछा, लालू जी का तबीयत खराब था करने से, आप ही लोग के चैनल के माध्यम से देख रहे हैं। तो ये तो व्यक्तिगत संबंध है ही, ये कोई पूछ सकता है। लेकिन जहां पार्टी और नीति की सिद्धांतों की बात होगा तो मैं वहां लालू यादव छोड़ के किसी को मानने के लिए तैयार नहीं हूं। और ऐसे चीज़ों को बोलिएगा तो जो हमारे मुखिया है उन्होंने भी मुझे टेस्ट कर चुका है। ऐसा नहीं है कि मैंने हम अनटेस्टेड हैं।
मतलब आज आप खुल करके कैमरा पे बोल रहे हैं कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने एक तरीके से आपको ऑफर दिया था अपनी पार्टी।
नहीं देखिए, अब अब क्या बात है नहीं है ये आप क्लियर हमको मत न बताइए। हम आपको ये बता दिए कि मुख्यमंत्री जी ने भी, आप कहें कि गुरुजी ने कैसे हमको जो है गुरुजी को मुख्यमंत्री बनाने के लिए, हेमंत जी को हम लोग हार भी गए लेकिन हेमंत जी को मुख्यमंत्री बनाने के लिए एड़ी चोटी की। आप देखे होंगे मधुपुर चुनाव में रात दिन एक कर करके जो है हम लोगों ने चुनाव, हम लोग गद्दार नहीं हैं, हम लोग गद्दारी नहीं कर सकते, लेकिन जो लोग गद्दार हैं वही हमारे मुखिया को कन्विंस करते हैं। और हम आपको दावे के साथ कहते हैं कि आज न कल वो फिर BJP में भागेगा। हम लोग तो उस दिन को देख रहे हैं और आज भी उसका पूरा जो है वार्ता जो है BJP के साथ चल रहा है, लेकिन एक मजबूत स्तंभ जो वहां पे है अभी उसको एंट्री होने नहीं दे रहा है, नहीं तो ये कब भागेंगे कहना मुश्किल है। ये सारे लोग जानता है, सार्वजनिक है, कोई छिपा हुआ बात है।
मतलब आप ये बोल रहे हैं कि सीएम के आसपास जो लोग रह रहे हैं उसमें कई लोग हैं जो कि BJP से संपर्क में रहते हैं।
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से है। और सीएम भी जानते हैं, ऐसा बात थोड़ी है सीएम नहीं जानते हैं। सीएम ने हमको भी टेस्ट किया है, अगले को भी टेस्ट कर रहा है, और देखिएगा अगले कितना दिन टिकेंगे। और हम लोग तो टेस्टेड माल हैं, गुरुजी ने टेस्ट किया, अब हेमंत जी ने टेस्ट कर रहा है। हम लोग को कितनों लथाड़ेगा भागेगा, हम लोग कहाँ जाएंगे? हम लोग उस स्कूल के विद्यार्थी हैं कि लड़ने जानते हैं, मरने जानते हैं, लेकिन सिद्धांत को बदलने नहीं जानते हैं।
तो एक बात ये बताइए, जब आप इतना मोहब्बत है, इतना प्रेम है, तो खुल करके जो बोल दे रहे हैं सीएम के खिलाफ, तो आपको डर नहीं लग रहा है कि भाई कोई अब पहले वाली राजनीति तो रही नहीं, अब आदमी को पसंद नहीं होता है कुछ भी किसी के खिलाफ में बोलिएगा तो अपना पावर का इस्तेमाल करता है।
देखिए, जो सच्चा सिपाही रहता है और वफादार लोग रहता है वो मुखर होके बोलता है और मुखर होके लड़ता है। हमको कोई दलाली नहीं करते हैं, हम कोई ट्रांसफ़र पोस्टिंग नहीं करते हैं। हम अपने हक और अधिकार जो हमारा मैनिफेस्टो में था, हम उस तरीके से मुख्यमंत्री जी के साथ रहते हैं और उसकी लड़ाई लड़ते हैं और जनता के बीच भी जाके बोलते हैं। आज हमारे माननीय मुख्यमंत्री ने गठबंधन में जो काम किया है इसका प्रशंसा भी करते हैं, लेकिन जहां मेरा अधिकार की बात है, जहां मेरा हक की बात है, वहां तो हमको बोलना ही पड़ेगा। आखिर
एक यात्रा, एक यात्रा शुरू हो रही है मुख्यमंत्री की, ये आखिरी सवाल है, और खतियानी जोहार यात्रा करके है, ये काफ़ी जो है इसकी तैयारी की गई है, संभवतः आठ से ही शुरू होना है। तो ये जो आप लोगों ने कल अनाउंस किया, क्या अब भी उस पर टिके हुए हैं? आप लोग शामिल होंगे यात्रा में, आपके लोग शामिल होंगे, या फिर उस यात्रा से आप लोग दूर दूरी बनाए रखें?
देखिए, हमने क्लियर कट कहा है कि हमारे मुखिया समझदार हैं, समझते हैं और संगठन को चलाए हैं।
और ये पता आदरणीय नेता गुरु जी को है और लालू प्रसाद यादव जी को, सोनिया जी को है कि संगठन सबसे बड़ा चीज़ होता है। विधायक मंत्री कोई बड़ा चीज़ नहीं होता है, संगठन के बल पे ही राज्य के मुखिया और मंत्री और विधायक बनते हैं। इसलिए करके हमारे माननीय मुखिया को अगर ये आवश्यकता है और ये जानते हैं तो हमारे संगठन के लोगों को बुला के कहेंगे, उनका अधिकार है, गठबंधन में है, वो बोले कि भाई आप लोगों को सबको सम्मिलित रहना है, वहाँ पे रहना है, इतना तो उनका बनता है ना फर्ज।
एकदम गोतिया टाइप वाला बात आप कर रहे हैं कि भाई ठीक है, आपसे मेरा है, भाईचारगी है, रिश्ता भी है, लेकिन पूछिएगा तभी आएंगे आपके घर के फंक्शन।
कहने का मतलब है आप जिस तरह से गठबंधन किए, जिस तरह से त्याग किए, तो आपने कार्यक्रम को बनाए हैं। आप कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष को लेके बुला के सार्वजनिक घोषणा कर रहे हैं और हमारे दल के लोगों को नहीं कर रहे हैं, तो हम कैसे समझेंगे कि आप हमको इग्नोर नहीं कर रहे हैं? तो ये तो आपके बुद्धि विवेक पे है कि हम आरजेडी को कैसे लेके चले। आखिर आरजेडी भी आपका पार्ट है, ठीक है, हारना जितना अलग चीज़ है, कौन नहीं हारा जीता है, क्या हेमंत जी दुमका से नहीं हारे हैं क्या, वो अलग चीज़ है, लेकिन संगठन जो चीज़ है वो बहुत मायने रखता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और उस पर हम चाहेंगे कि माननीय मुख्यमंत्री जी अविलंब एक्शन लेकर के इस पर कार्रवाई करें।
तो ये संजय प्रसाद यादव थे जो कि गोड्डा से पूर्व विधायक रहे हैं, इस वक्त झारखंड में राजद के प्रधान महासचिव हैं, राजद के काफ़ी ही लोकप्रिय नेता हैं झारखंड में। तो ये जो बातें कह रहे हैं, इनकी बातों से यही स्पष्ट हो रहा है कि राजद दरअसल नाराज़ है, गुस्से में नहीं है और नाराज़गी अपने अधिकारों की लड़ाई को लेकर के है। तो अगर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन या फिर उनके करीबी लोग यह खबर देख पा रहे होंगे तो इन सारे चीज़ों को जो है ध्यान से सुने, समझें। शुक्रिया।
बायोम ने दिए हैं नीट 2022 के झारखंड toppers.
Class 8, 9, 10th, 11th and 12th के स्टूडेंट्स के लिए आ गया है बायोम टैलेंट रिवॉर्ड एग्जामिनेशन, जहां उड़ान एडमिशन स्कॉलरशिप में पाएं up to 1.25 crore discount and up to 100% scholarship in classroom program along with cash prize and reward.
Biome Hinoo एवं नगरा टोली रांची।
विवेकानंद विद्या मंदिर स्कूल एक CBSE affiliated English medium coed school है। हम शिक्षा के साथ संस्कार देते हैं।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.